आज कि हमारी डाइट में nutrition value बहुत कम है, चाहे वो protein हो, vitamins हो, minerals हो, phytonutrients हो, इसलिए हमें additional supplements की जूद पड़ती है, हम जो खारे हमारी डाइट में जो हमें मिल रहा है, basically हमें कितना खाना चाहिए, उसमें थोड़ा सा gap है, what should we eat and what do we eat, there is a nutrition gap, basically nutrition gap को fulfill करने के लिए हमें supplements की उसकी अपनी toxicity होती है, side effects होते हैं, सब जानते हैं, absorption कम होता है, bio availability कम होती है, एक होता है natural, जो प्राकरतिक सोच से लिया गया है, जो market में available है, लेकिन उसमें purity और safety की कोई guarantee नहीं होती है, chemical हो सकता है, pesticide का भी chemical हो सकता है, किसी भी तरह का chemical हो सकता है, अच्छे हैं, लेकिन स seed से लेके end product सक पुरा ख्याल लखा जाता है, ऐसे जो supplements मनाया जाते हैं, उनमें पोधों की या बीज या फल जो भी है, उनकी cutting, तब होती है, जब उनका nutrition value peak होता है, GMP practice अपना ही जाती है, the council for responsible nutrition का tag लगा होता है, purity, safety and potential की guarantee होती है, ऐसे supplements की bio availability बहुत अच्छी होती है, adoption ब